दीपावली, गोवर्धन पूजा एवं भैया दूज के इस पावन पर्व के उपरांत मैं आपका अपना सुभाष सर आपके अपने YouTube channel Subhash study centre पर आप सभी मेरे प्यारे विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। और इसी क्रम में मैं लेकर के आ चुका हूं आज के इस वीडियो में। यहां पर आप देख पा रहे हैं क्लास टेंथ के जितने भी छात्र 2023 Board परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के लिए पहला जो हिंदी गद्य खंड का चैप्टर है जिसका नाम है मित्रता और जिसके लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। और इस पाठ का जो वेरी इंपॉर्टेंट गद्यांश है, यहां पर आप देख सकते हैं पहला गद्यांश है, हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो जिस रूप का चाहे उस रूप का करे, चाहे राक्षस बनावे चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ हमारे लिए बुरा है जो हमारे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं। यह जो गद्यांश है और इस गद्यांश पर जितने भी प्रश्न यहाँ पर आधारित हैं, इन सभी प्रश्नों का आंसर मैं इसके पहले के वीडियो में प्रोवाइड करा चुका हूं। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी। और इसके बाद जो यहां पर गद्यांश दिया गया है दूसरा, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है और यहां पर आप देख भी सकते हो कई बार Board परीक्षा में आया हुआ भी है कि एक प्राचीन विद्वान का वचन है, विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा रहती है, जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे ऐसा समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। और विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वह उत्तम संकल्पों में हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वह हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साहित होंगे तब हमें वह क्या करेंगे, उत्साहित करेंगे। सारांश यह है कि वह हमें उत्तमता पूर्वक, कैसे उत्तमता पूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर तरह से सहायता देंगे। सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है। यह जो गद्यांश है वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Board परीक्षा में कभी-कभी यहां पर जो रेखांकित अंश है कभी तो ऊपर का अंश आ जाता है और कभी नीचे का जो ये रेखांकित अंश है यहां से प्रश्न बन जाता है। तो मैं आपको बताऊंगा जो ऊपर का रेखांकित अंश है इसकी सरल व्याख्या, क्योंकि जो नीचे का रेखांकित अंश है इसकी सरल व्याख्या मैं आपको वीडियो में प्रोवाइड करा चुका हूं, आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी वीडियो। और इसके बाद लिखा हुआ है कि अच्छी से अच्छी माता का सा धैर्य और कोमलता होती है, ऐसी ही मित्रता करने का प्रयत्न प्रत्येक पुरुष को करना चाहिए। तो यह है गद्यांश और आप देख पा रहे हैं कितनी बार Board परीक्षा में आया है, 2013, 16, 2018, 2020 और 22 लगातार Board परीक्षाओं में आप देख सकते हैं यह गद्यांश पूछा जाता रहा है। और इस गद्यांश का पहला प्रश्न क्या है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो मैंने जो आपकी हिंदी काव्यखंड के जो पद्यांश हैं 2023 की Board परीक्षा के लिए जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं, चाहे पहला पाठ हो सूरदास जी के द्वारा रचित पद शीर्षक पाठ, चाहे दूसरा पाठ हो वन पथ पर शीर्षक पाठ, चाहे बिहारी लाल जी के दोहे हो, रसखान जी के सवैये हो, या महादेवी वर्मा जी का कविता हो, या किसी भी रचनाकार का कोई भी पद्यांश हो, सभी से रिलेटेड वीडियो क्रमशः प्रोवाइड कराना स्टार्ट कर दिए हैं इस चैनल पर। और आप चैनल के साथ जुड़कर 2023 Board परीक्षा की बेहतर तैयारी कर सकते हो। हिंदी विषय की, सामाजिक विज्ञान विषय की, गृह विज्ञान विषय की और चित्रकला विषय की, इतनी विषयों की आप यहां पर तैयारी कर सकते हो चैनल के साथ जुड़कर। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी भेजते रहिए। तो यहां पर आप देख पाएंगे, आप इस गद्यांश के अंतर्गत जो पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो कोई भी गद्यांश आ जाए आपकी Board परीक्षा में, कोई भी गद्यांश आ जाए, आपको संदर्भ कैसे लिखना है मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। किसी भी गद्यांश का आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में भी आएगा कि संदर्भ लिखने का सही तरीका क्या है, जिससे आपको ये दो नंबर संदर्भ के लिए दो नंबर निर्धारित है। यहां पर प्रत्येक प्रश्न है, यानी तीन प्रश्न ही आएंगे आपकी Board परीक्षा में, और प्रत्येक प्रश्न होगा तीन गुणे दो, यानी प्रत्येक प्रश्न होगा दो अंक का, यानी आपको कुल छह नंबर मिलेंगे गद्यांश से। तो जो भी मैं गद्यांश आपको बताऊंगा वेरी इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए यह वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। कैसे लिखा जाएगा इस गद्यांश का संदर्भ? तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि जो भी गद्यांश हो उसके जहां से आप मान लीजिए यहां शुरुआत में लिखा है एक प्राचीन विद्वान का वचन है विश्वासपात्र मित्र, यहां से आप इस गद्यांश को संकेत के रूप में इस तरीके से लिख सकते हैं। चाहे तो आप संकेत के रूप में जहां से रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है वहां से लिख सकते हैं, या पूरे गद्यांश के शुरुआती और अंतिम के शब्दों को इस तरीके से लिख सकते हैं। संकेत हेडिंग डालने के बाद ब्लैक पेन से, यहां पर मैंने रेड पेन से लिखा है, आपको रेड पेन का इस्तेमाल कहीं भी नहीं करना है, आप सिर्फ और सिर्फ ब्लैक और ब्लू यानी काला और नीला पेन का ही प्रयोग करेंगे अपनी Board परीक्षा में। रेड पेन का आपको कहीं पर किसी भी हालत में इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहां पर मैंने संकेत के रूप में डाल दिया जिस रेखांकित अंश की मुझे व्याख्या करके आपको बतानी है। इसके बाद मैंने हेडिंग क्या डाली है, संदर्भ। अच्छे से हेडिंग डालना है संदर्भ, और संदर्भ हेडिंग डालने के बाद अंडरलाइन भी कर देना है, जैसा कि यहां पर मैंने आपको बताया है। फिर प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी मैंने ब्लैक पेन से लिखा है और सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंतर्गत लिखा है।
आपको भी ऐसे ही हिंदी लिखना है सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंतर्गत। फिर इसके बाद के गद्य खंड, गद्य खंड क्यों लिखा है? क्योंकि गद्यांश है, गद्य खंड का भाग है और इसको भी मैंने ब्लैक पेन से सिंगल इन्वर्टेड कामा में लिख रखा है, आपको भी ऐसे ही लिखना है। फिर इसके बाद लिखना है मित्रता नामक पाठ या निबंध से अवतरित है, क्योंकि यह जो गद्यांश है मित्रता नामक निबंध से अवतरित है, इसलिए पाठ का नाम भी मैंने ब्लैक पेन से और सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंतर्गत लिखा है, आप देख पा रहे होंगे। और जिसके लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। और लेखक का नाम भी मैंने अच्छे से ब्लैक पेन से लिखा है ताकि स्पष्ट दिखे। तो यदि आप, आप भी टॉप करना चाहते हैं हिंदी विषय में, संदर्भ लिखने का सही तरीका सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं संदर्भ लिखने का बिल्कुल राइट तरीका क्या है। और जो टॉप करने वाले बच्चे होते हैं, जो परीक्षा में टॉप करते हैं, वो भी संदर्भ सेम ऐसे ही लिखते हैं जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी ब्लैक पेन से लिखा जाता है कि गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक पाठ पाठ से या मित्रता नामक निबंध से अवतरित है, जिसके लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। आप ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए यह गद्यांश आ जाता है, लीजिए मैं आपको संदर्भ लिखने की एक दूसरी विधि भी बताता हूं। यदि यह जो गद्यांश है आपके अन्य पाठ से आ जाए, मान लीजिए यहां पर ममता नामक पाठ से, किस पाठ से? ममता नामक पाठ से है और आपको संदर्भ लिखना है, तो आप कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित, इतना तो आपको सेम ही रखना है। फिर यहां पर पाठ का नाम बदल देना है, मित्रता लिखा है तो यहां पर क्या कर देना है? ममता कर देना है। ये थोड़ी सी मैं आपको ट्रिक के माध्यम से बताना चाहूंगा, एक तरीका बताना चाहूंगा कि यहां पर आपको पाठ का नाम चेंज कर देना है। फिर इसके बाद ममता नामक कहानी है वह, तो कहानी यहां पर लिखा जाएगा, और मित्रता नामक जो पाठ है यह निबंध है, इसलिए यहां पर निबंध लिखा है मैंने। तो मित्रता की जगह ममता नामक पाठ से या ममता नामक कहानी से अवतरित है, जिसके लेखक कौन है? ममता नामक कहानी के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद जी। तो आपको क्या लिख देना है? जयशंकर प्रसाद, यानी जयशंकर प्रसाद जी का नाम काले पेन से आपको लिख देना है। तो ये थोड़ा सा सरल तरीका हो गया, आपको कुछ ही चीजों को परिवर्तित करना होगा संदर्भ के अंतर्गत। किसी भी गद्यांश का संदर्भ आप इसी माध्यम से लिख सकते हैं अपनी Board परीक्षा में, और आपके ये दो नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे, कोई भी नहीं काट पाएगा, बस आपको तरीका आना चाहिए। तो इस तरीके से आप प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिख पाएंगे। चलिए गद्यांश का अगला प्रश्न क्या है, तो यहां पर आप देख सकते हैं गद्यांश, और इस गद्यांश का दूसरा प्रश्न कह रहा है क्या कि गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश जो भी होगा उसी की आपको व्याख्या करनी होगी। और इस गद्यांश में आप देख पा रहे हैं रेखांकित अंश क्या है कि एक प्राचीन विद्वान का वचन है। यहां से आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है रेखांकित अंश, विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा रहती है, जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे ऐसा समझना चाहिए कि खजाना मिल गया, और विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। इतना जो है रेखांकित अंश है और इसी की व्याख्या करनी है। कैसे करनी है, यहां पर आपको इस तरीके से हेडिंग डाल देना है, रेखांकित अंश की व्याख्या, यानी उत्तर संख्या आप डालने के बाद रेखांकित अंश की व्याख्या इस तरीके से आपको हेडिंग डालना है और क्या करना है, अंडरलाइन भी कर देना है। और सबसे पहली बात, आप इस वीडियो को अपने सभी मित्रों में शेयर जरूर कर दें, यह आप सभी का कर्तव्य है। और इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि इसके बाद जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट गद्यांश होंगे आपकी Board परीक्षा 2023 के लिए, मैं क्रमशः रेगुलर आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूं। आप चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें, अपनी नोट्स भी बनाते रहें, इससे आपको ही लाभ होगा। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं रेखांकित अंश की व्याख्या इस तरीके से हेडिंग डाली मैंने, और क्या हो जाएगी व्याख्या कि विश्वास पात्र मित्र हमारा सच्चा रक्षक होता है। यानी किसी विद्वान का मत है, किसी विद्वान ने, यानी एक विद्वान ने कहा है कि विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा होती है, तो विश्वास पात्र मित्र हमारा सच्चा रक्षक होता है। व्याख्या के रूप में आपको थोड़ा सा शब्दों को चेंज करना है, यानी थोड़ा सा बढ़ा चढ़ाकर आपको लिखना होगा। ऐसा मित्र मिलना खजाना मिलने के समान है। जैसे यहां पर गद्यांश में क्या लिखा है कि जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे ऐसा समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। अब व्याख्या में क्या हो जाएगा कि ऐसा मित्र मिलना खजाना मिलने के समान है। जिसे ऐसा मित्र मिल जाए यानी सच्चा मित्र मिल जाए उसे यह समझना चाहिए कि क्या मिल गया, खजाना मिल गया। आगे लिखा हुआ है इस गद्यांश में, विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है, और विश्वास पात्र मित्र जीवन की क्या है, एक औषध है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं क्या कि विश्वास पात्र मित्र को हम जीवन रक्षक संजीवनी औषधि का नाम दे सकते हैं। जो विश्वास पात्र मित्र होता है हम उसे अपने जीवन रक्षक संजीवनी के रूप में समझ सकते हैं या औषध का नाम दे सकते हैं। औषधि शरीर के दोषों को दूर करती है और उत्तम मित्र मानसिक दोषों को और बुराइयों को दूर करता है तथा हमें मानसिक व्याधियों से सर्वथा विमुक्त बनाता है। तो इतना आप बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं, क्योंकि व्याख्या आपको करनी है, थोड़ा तो आपको बढ़ाकर लिखना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से आप आसानी से व्याख्या कर पाएंगे। चलिए गद्यांश का अगला प्रश्न क्या कह रहा है, यहां पर आप देख पा रहे हैं गद्यांश का तीसरा प्रश्न, प्रश्न संख्या सात के अंतर्गत तीन प्रश्न यहां पर पूछे गए हैं। उत्तम मित्र से क्या अपेक्षा रखनी चाहिए, और यहां पर है अथवा में हमें अपने मित्रों से क्या आशा रखनी चाहिए, और फिर अथवा में है लेखक ने अच्छे मित्र के क्या क्या कर्तव्य बताए हैं। तो इन तीनों प्रश्नों का आंसर आपको इसी गद्यांश के अंतर्गत मिल जाएगा।
जब आप गद्यांश को बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो इस तरीके के जो भी प्रश्न आएंगे आपको इसका आंसर गद्यांश में ही मिल जाएगा। आपको किसी भी ट्रिक को फॉलो नहीं करना है, बस आपको अच्छे से पढ़ना है कि इस प्रश्न का आंसर कहां से हो सकता है। तो मैं यहां पर आपको बताऊंगा, यहां पर जो सा के अंतर्गत प्रश्न है, उत्तम मित्र से क्या अपेक्षा रखनी चाहिए, तो आप यहां से स्पष्ट रूप से पढ़ पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे कि हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए, यानी अपेक्षा रखनी चाहिए कि वह उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वह हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साहित होंगे तब हमें क्या करेंगे, उत्साहित करेंगे। तो यह जो है इस प्रश्न का उत्तर है। और आगे है कि वह हमें उत्तमता पूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर तरह से सहायता देंगे। तो इसी तरह से तीनों ही प्रश्नों का आंसर आपको इस गद्यांश में मिल जाएगा। जो भी प्रश्न आए आपकी Board परीक्षा में, आप उसका आसानी से उत्तर इसी गद्यांश के अंतर्गत ढूंढ सकते हैं। तो इसका उत्तर लिखा कैसे जाएगा, यहां पर आप देख सकते हो इस तरीके से, उत्तम मित्र से यह अपेक्षा रखनी चाहिए कि वह हमें उत्तम संकल्पों से दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे और कुमार्ग तथा हताशा से बचाएंगे। किससे? कुमार्ग तथा हताशा से बचाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको मित्रता नामक जो पाठ है, जो कोई वेरी इंपॉर्टेंट है आपकी Board परीक्षा 2023 के लिए, यहां से गद्यांश आपकी Board परीक्षा में 100% पूछा जाएगा। और इस पाठ का जो दूसरा गद्यांश है वेरी इंपॉर्टेंट, उससे भी रिलेटेड वीडियो आप सभी को प्रोवाइड करा दिया है। आप इस वीडियो को इतना शेयर कर दें कि आप सभी के मित्रों तक यह वीडियो पहुंच जाए। और इसके बाद मैं लेकर के आऊंगा आपके लिए इसी पाठ का जो अगला वेरी इंपॉर्टेंट गद्यांश है, क्योंकि मैं आपको क्रमशः महत्वपूर्ण गद्यांश और महत्वपूर्ण पद्यांश से रिलेटेड वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूं। आप हिंदी व्याकरण से भी रिलेटेड वीडियो चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा देख सकते हैं। हिंदी विषय के मॉडल पेपर, सामाजिक विषय के मॉडल पेपर, चित्रकला विषय के मॉडल पेपर, गृह विज्ञान विषय के मॉडल पेपर, सभी से रिलेटेड वीडियो मौजूद है चैनल की प्लेलिस्ट में, आप देख पाएंगे। और 2023 Board परीक्षा की तैयारी के लिए आप जुड़ जाएं चैनल के साथ, वीडियो को शेयर कर दें। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपना और अपने परिवारजनों का सभी का ध्यान रखिए। जय हिंद।